गाइस, जैसे कि आपको पता है कि फ़िलहाल पूरे वर्ल्ड की क्या कंडीशन हो चुकी है एक वायरस की वजह से, और अब ऐसे में ज़्यादातर कंट्रीज़ में मास्क लगाना ज़रूरी कर दिया है। अगर नहीं लगाएंगे तो जुर्माना भी देना पड़ सकता है। अब ऐसे में market में काफ़ी सारे face mask अवेलेबल हैं, पर आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए, which face mask is best for you, आप लोग काफ़ी कंफ्यूज हैं इस चीज़ को लेकर। सो don't worry guys, मैं हूँ ना। तो हम तीन टाइप्स के face mask इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले है Oxiclear का ये N99 face mask, जो कि काफ़ी पॉपुलर face mask है। इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें एंटीबैक्टीरियल एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर लगा है, जिससे कि बैक्टीरिया वगैरह से बहुत ही अच्छा प्रोटेक्शन मिल जाता है। और ये face mask NIOSH National Institute for Occupational Safety and Health से अप्रूव्ड है। और सबसे ख़ास बात इस face mask की कि ये 0.3 माइक्रोमीटर पार्टिकल से एयर को फिल्ट्रेट कर सकता है, और इसी वजह से ये face mask इतना ज़्यादा पॉपुलर है और बेस्ट माना जाता है। और कोरोना वायरस का जो साइज़ है वो है 60 टू 140 नैनोमीटर। अब इस केस में ये face mask 99% तक प्रोटेक्शन दे सकता है। हम 100% तो नहीं बोल सकते, पर हाँ काफ़ी हद तक ये प्रोटेक्शन दे सकता है। और ये एडजस्टेबल नोज लूप्स और ईयर लूप्स के साथ आता है, जिससे कि काफ़ी अच्छी फिटिंग इसमें मिलती है और साथ ही ये किसी के भी इजीली फिट हो सकता है। यूजेबल है, आप इसे वॉश करके वापस से यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल ये एक बहुत ही अच्छा face mask है। और अभी तक जो कि हमने कवर नहीं किया वो है इसकी प्राइस। इसकी प्राइस है approx three hundred fifty rupees. And guys, इन तीनों ही face mask के लिए मैं अमेज़न का बेस्ट सेलर बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप easily original face mask purchase कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है Facial Cell का ये एंटी पोल्यूशन face mask, जिसकी प्राइस है अप्रोक्स 110 रुपीज़। फीचर्स की बात करें तो इसका मटेरियल जो है कॉटन का है और ये ब्रीदिंग में काफ़ी कंफर्टेबल है। आपको सांस लेने में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये एक एंटी पोल्यूशन face mask है और इसमें भी जो है इलास्टिक ईयर लूप्स दिए हुए हैं और ये भी रीयूजेबल है, आप इसे भी वॉश करके वापस से यूज़ कर सकते हैं। अब लास्ट face mask देखने से पहले ऐसी ही यूजफुल वीडियोस देखने के लिए channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक भी कर देना। लास्ट में है surgical face mask, जो कि आपको market में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे, जो कि लगभग 2 से 3 रुपए में मिल जाते हैं। इसमें भी मटेरियल कॉटन का यूज़ किया जाता है और ये सिंगल लेयर भी आते हैं और ट्रिपल लेयर भी आते हैं। ट्रिपल लेयर में थोड़ा सा और ज़्यादा प्रोटेक्शन आपको मिल पाता है और ये भी ब्रीदिंग के लिए कंफर्टेबल होते हैं, बट ये डिस्पोजेबल यूज़ होते हैं, आप इसे एक बार यूज़ करने के बाद में दोबारा यूज़ नहीं कर सकते। एंड गाइस, इन तीनों ही face mask के बारे में तो मैंने आपको बता दिया है और मैं बता दूं कि इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कि 80% ये वायरस छूने से फैल रहा है और स्पेशलिस्ट का कहना है कि मास्क का इस्तेमाल करके इसको काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है।
और मास्क से ये किस तरह कंट्रोल होगा ये तो आप खुद ही समझदार हो, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए गाइस मास्क का यूज़ करिए और जो भी गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है उनको फॉलो करिए। और मैं बता दूं कि हमने एक और वीडियो बनाई हुई है face mask के ऊपर, जिसमें हमने घर पर ही आप face mask कैसे बना सकते हैं इसका एक ट्यूटोरियल बताया है और साथ ही बहुत ही important information दी है कि आपको face mask किस तरह से यूज़ करना चाहिए, लोग क्या गलतियां कर रहे हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, अगर नहीं देखी है तो देख सकते हैं। I hope आपकी इस वीडियो से काफ़ी हेल्प हुई होगी। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।